नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेब साइट www.naysubah.org www.naysubah.org असलाम उलेकुम नई सुभा के इंडिपेंडन लिविंग प्रोग्राम के आडियो टॉटोरियल्स के साथ मैं हूँ सना नजीर आज हम बनाना सिखेंगे ओमलेट इसके लिए जो अज़्जा हमें दरकार हैं वो ये हैं अंडे चार अदद, प्यास चॉप्ठ हुई वी दो दर्मियानी साइस की हर धनिया कटा हुआ दो टेबल स्पून टिमाटर बारी कटा हुआ एक अदद हरी मिर्चे चार से पांच अदद बारी कटी हुई पिसी काली मिर्च एक टीस्पून नमक, आधा टी स्पून कुकिंग ओयल 4-5 टेबिल स्पून तरकीब सबसे पहले अंडों को अच्छी तरहां फेट लें इसके बाद उपर बताए हुए अज़ा इसमें बारी-बारी शामिल करें और मिक्स करें इसके बाद पैन में ओयल डाल कर गरम करने रखें जब ओयल गरम हो जाए तो ये आमेजा जो आपने तयार किया है पैन में डाल दें दो से तीन मिनट तक पकने दें और उसके बाद चमचा चलाना शुरू करें ताके ये हर तरफ से पक जाए जब अंडे का कलर चेंज हो जाए और प्यास्ट माटर हरधनिया हरे मिर्च पकने की अच्छी सी खुश्बू आने लगे और पैन पर अंडा सिमटने लगे तब आप समझें कि अंडा तयार हो गया है इसे प्लेट में निकालें और सर्फ करें मज़ेदार आमलेट तयार है आज के लिए इतना है मिलेंगे नई रसुदी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इजहार के लिए कॉमेंट कीजिए ये डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए